परमेश्वर के महान और अद्भुत अनुग्रह से ये समय परमेश्वर ने प्रदान कर दिया है कि हम एक बार फिर से परमेश्वर के पर्वों के ऊपर अपना ध्यान केंद्रित करने जा रहे हैं, उसको समझने जा रहे हैं, उनके बारे में जानने जा रहे हैं। और परमेश्वर के पर्वों के विषय में हमने जाना था कि हर सप्ताह यहूदी लोग एक पर्व मनाया करते थे जिसको बाइबल में सबत का दिन कहा गया है, जो कि हर हफ्ते आने वाला एक पर्व हुआ करता था। लेकिन आज हम सबत के दिन के विषय में नहीं, लेकिन आज हम फसह के पर्व के विषय में अपना ध्यान केंद्रित करेंगे। और फसह के पर्व को हिब्रू भाषा में पेसा कहा जाता है और बाइबल में भी फसह के पर्व को फसह का पर्व बोलने से पहले उसको लांघन पर्व बोला गया है। और लांघन पर्व क्यों बोला गया है? इसलिए बोला गया है क्योंकि परमेश्वर ने मूसा को कहा था कि मिस्र के अंदर जिस जिस चौखट के ऊपर मैं लहू लगा हुआ देखूंगा, मैं उन इजरायली घरों को लांग जाऊंगा और वहां पे पहलोटों की मृत्यु नहीं होगी। क्योंकि परमेश्वर इजरायलियों के घरों को लांग गया था, इसलिए इस पर्व को लांघन पर्व निर्गमन की पुस्तक में एक्सोडस के अंदर कहा गया है। और यहां पर आज हम ये लांघन पर्व जो है, फसह का पर्व जो है, या ये पेसा जो है, इसके ऊपर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे। लेकिन दिमाग के अंदर हमको एक बात याद रखनी है जो पौलुस ने पहला कुरिन्थियों के पांचवें अध्याय के अंदर कही थी। और पहला कुरिन्थियों उसका पांचवा अध्याय उसके सातवें वचन के अंदर पौलुस ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही थी। पौलुस ने कहा था कि यीशु मसीह हमारा फसह है, यानी ये फसह का पर्व जो यहूदी लोग मनाते हुए आए हैं, जिसकी स्थापना परमेश्वर के द्वारा की गई थी, इसके लिए पौलुस ने कहा था कि ये पूरा फसह का पर्व जो है वो और कुछ भी नहीं, वो यीशु मसीह की भविष्यवाणी है, यानी खुद यीशु मसीह मसीहों के लिए फसह का पर्व है। तो आज जब हम इस फसह के पर्व को समझेंगे, इस फसह के पर्व की ट्रेडिशंस को, ओरिजिन को हम समझेंगे, टेम्पल एरा के अंदर कैसे ये फसह का पर्व मनाया जाता था, कैसे महिलाएं तैयारियां किया करती थी, सुसमाचारों के अंदर क्या लिखा है, उन सब बातों को जब हम समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पौलुस के द्वारा ये स्टेटमेंट पहला कुरिन्थियों की कलीसिया में की पत्री के अंदर कलीसिया को क्यों प्रदान किया गया था।
अब आपको यहाँ पर सबसे पहले इस बात को समझ लेना पड़ेगा कि जो ज्यूइश टेक्स्ट हैं और जो ज्यूइश कमेंट्रीज हैं वो इस बात को बताती हैं कि परमेश्वर ने निर्गमन की पुस्तक में भी इस बात को लिखा हुआ है कि हिब्रू कैलेंडर के पहले महीने यानी निसान महीने के चौदहवें दिन परमेश्वर ने फसह के पर्व की स्थापना कर दी थी। और परमेश्वर ने मूसा को कहा था कि निसान महीने के चौदहवें दिन जो है तुम फसह का पर्व हमेशा इस बात की यादगारी के अंदर मनाया करना। देखिए, फसह के पर्व के दिन परमेश्वर ने कहा था कि इस पर्व को यादगारी के तौर पर तुम पीढ़ी पीढ़ी में सेलिब्रेट करना। फसह के पर्व के दिन ही यीशु मसीह ने एक, एक रस्म को इंट्रोड्यूस किया और यीशु मसीह ने कहा कि जब तक मैं वापस ना आऊँ मेरी यादगारी के अंदर तुम ऐसा ही किया करना। तो जो बात परमेश्वर ने 1500 साल पहले इजरायलियों को बोली थी, यीशु मसीह ने 1500 साल बाद उसी बात के अंदर वैसी की वैसी बात अपने शिष्यों के सामने रख दी थी। लेकिन ज्यूइश टेक्स्ट, ज्यूइश कमेंट्रीज बताती हैं कि पहले महीने के चौदहवें दिन को ये फसह का पर्व मनाने से भी कई शताब्दियों पहले से, हजारों साल पहले से यहूदी लोग एक पर्व जो है वो सेलिब्रेट करते हुए आए थे, जिसको स्प्रिंग फेस्टिवल यानी बसंत पर्व के नाम से जाना जाता था। और ये फेस्टिवल जो, जो निसान महीने में यानी मार्च अप्रैल के महीने में यहूदियों के द्वारा, इजरायलियों के द्वारा या उससे पहले इब्रियों के द्वारा जो हिब्रूस थे उनके द्वारा जो सेलिब्रेट किया जाता था मार्च अप्रैल के महीने में बसंत पर्व, ये सिर्फ इजरायलियों के द्वारा सेलिब्रेट नहीं किया जाता था, लेकिन जितने भी एंशिएंट उस समय सिविलाइजेशंस थी वो मार्च अप्रैल के महीने के अंदर ये बसंत पर्व को सेलिब्रेट किया करती थी। और परमेश्वर ने, क्योंकि ये पर्व पहले से ही यहूदी लोग सेलिब्रेट करते थे, उनके जीवन में एक इंपॉर्टेंट डे हुआ करता था पहले महीने का चौदहवां और पंद्रहवां दिन, क्योंकि वो चौदहवें, पहले महीने के चौदहवें दिन से पर्व को सेलिब्रेट करना शुरू करते थे और पंद्रहवें दिन तक उसको सेलिब्रेट करते रहते थे। तो दो दिनों तक इस पर्व को सेलिब्रेट किया जाता था। इसीलिए परमेश्वर ने हिब्रू कैलेंडर को चेंज करके पहला महीना जो है वो निसान महीने को ही बना दिया था, जैसा कि निर्गमन की पुस्तक में लिखा हुआ है। और परमेश्वर ने कहा था कि ये महीना तुम्हारे लिए आरंभ का ठहरे और इसी महीने के चौदहवें दिन जो तुम बसंत पर्व मनाते हो, अब उसको मनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अब तुम फसह का पर्व इस घटना की यादगारी में हमेशा हमेशा के लिए मनाया करना।
तो जिस प्रकार से परमेश्वर ने एक, एक प्रचलित पर्व को पलट करके, जो कि सारी एंशिएंट सिविलाइजेशन के द्वारा मनाया जाता था, उसको पलट करके परमेश्वर ने फसह के पर्व की स्थापना कर दी थी। अब एक और महत्वपूर्ण बात मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दूं कि ये फसह का पर्व जो है, पेसा जो है, इसकी सेंट्रल, इसका सेंट्रल मीनिंग जो है वो है लिबरेशन, यानी छुटकारा। परमेश्वर ने इजरायलियों को मिस्र की गुलामी से छुटकारा दिलाया था, इसीलिए इस पर्व को the season of our liberation भी कहा जाता है, यानी हमारे छुटकारे का सीजन इसको कहा जाता है, हमारे छुटकारे की ऋतु भी इस पर्व को कहा जाता है यहूदियों के बीच में। साथ ही साथ फसह का पर्व जो है इसको एक और हिब्रू नाम से भी संबोधित किया जाता है, और वो हिब्रू नाम क्या है? वो हिब्रू नाम है हग हा, हा अवीव, एच ए जी हग हा H A A V I V, हवीव, यानी हग हा, हा अवीव भी इसको कहते हैं, जिसका मतलब होता है बसंत की छुट्टी या बसंत का अवकाश इसको कहा जाता है। तो बसंत का अवकाश इसको कहा जाता है क्योंकि ये बसंत ऋतु के अंदर आता है, और यहूदी लोग पहले से ही बसंत पर्व को सेलिब्रेट करते थे जब तक कि उनको परमेश्वर ने फसह का पर्व मनाने की आज्ञा भी नहीं दी थी, उससे पहले से वो बसंत पर्व को सेलिब्रेट किया करते थे। उसके बाद एक और महत्वपूर्ण बात यह है जो आपको जान लेना और समझ लेना जरूरी है, परमेश्वर ने कहा था पहले महीने के चौदहवें दिन तुम फसह का पर्व मनाना और एक मेमना बलि किया करना। अब जब यहूदी लोग बसंत पर्व को सेलिब्रेट करते थे फसह का पर्व मनाने से भी बहुत पहले से, तो वो चौदहवें महीने, चौदहवें दिन, पहले महीने के चौदहवें दिन को एक बकरी या एक भेड़ वो परमेश्वर के लिए बलिदान चढ़ाया करते थे पहले से ही। तो परमेश्वर ने तो ट्रेडिशंस को सिर्फ थोड़ा सा मोड़ा था, परमेश्वर ने तो उन्हीं चीजों को यहूदियों के सामने रखा था, इसलिए उनको उन बातों को एक्सेप्ट करने में कोई परेशानी हुई ही नहीं थी, हुई ही नहीं थी। उसके बाद जो यहूदियों का कल्चर है और यहूदियों की जो हगादा है, हगादा जो होती है वो यहूदियों की लिटर्जी होती है, यानी कि जब वो फसह का भोज खाने के लिए बैठते हैं तो वो जिन प्रार्थनाओं को बोलते हैं, जिन बातों को बोलते हैं, जिन कस्टम्स को दोहराते हैं, वो एक किताब के अंदर लिखी हुई है, उस किताब को हगादा कहा जाता है।
उस हगादा के अंदर एक बात मेंशन हो रखी है और वो बात ये मेंशन हो रखी है कि कि फसह का पर्व जो है हमको इस बात को याद दिलाता है कि चाहे सिचुएशन कितनी भी ज्यादा खराब क्यों ना हो एक व्यक्ति की, लेकिन उसको हमेशा इस बात को याद रखना चाहिए कि उसके पास अभी भी परमेश्वर के रूप में एक आशा बची हुई है। क्योंकि इजरायलियों की हालत जो थी, परिस्थिति जो थी, वो मिस्र के अंदर इतनी खराब थी, लेकिन उसके बावजूद उनके पास एक आशा थी कि परमेश्वर उनको मिस्र की गुलामी से छुड़ाएगा, क्योंकि परमेश्वर ने इब्राहिम जो है उसको प्रॉमिस दिया है और इसीलिए परमेश्वर ने उनको वहां से छुड़ाया था। और यहूदियों के टेक्स्ट बताते हैं कि जब रोमन साम्राज्य इस पृथ्वी पर था और उसने यहूदियों को कुचल करके रख दिया था पूरी तरह से, तो ये आशा जो थी, फसह के पर्व की आशा जो थी, वो वापस से यहूदियों के अंदर भड़क गई थी कि परमेश्वर अपने मसीह को भेजेगा। कब भेजेगा? रोमन काल में ही भेजेगा, और मसीह जब भी आएगा तो वो फसह के पर्व की शाम को ही हमको रोमन्स की गुलामी से आजाद करा देगा। फसह के पर्व की शाम को ही क्यों? क्योंकि फसह के पर्व की शाम को ही परमेश्वर ने इजरायलियों को मिस्र की गुलामी से आजाद करा लिया था, और जब मसीह आएगा तो वो फसह के पर्व की शाम को ही हमको आजाद करा लेगा। और हम नए नियम के अंदर देखते हैं कि हालांकि यीशु मसीह ने रोमन साम्राज्य की गुलामी से यहूदियों को नहीं छुड़ाया, लेकिन शैतान की गुलामी से, पापों की गुलामी से यीशु मसीह फसह का पर्व जिस दिन था उसी दिन बलिदान हुआ था, और फसह की शाम में सूरज ढलने से पहले ही यीशु ने अपने प्राण त्याग दिए थे। जैसे ही यीशु ने प्राण त्याग दिए थे, यीशु ने पूरी दुनिया को उनके पापों से और शैतान की उस गुलामी से छुड़ा लिया था, छुटकारा प्रदान कर दिया था। यीशु जो था वो हमारा फसह बन गया था। तो सेकंड टेम्पल पीरियड के अंदर ये आशा जो थी यहूदियों के अंदर बहुत ज्यादा प्रचलित हो गई थी कि मसीह जो होगा वो दूसरा मूसा होगा, क्योंकि पहले मूसा ने मिस्र की गुलामी से छुड़ाया, दूसरा मूसा जो होगा वो सब प्रकार की गुलामी से हमको आजाद करा करके दम लेगा, करा देगा। उसके बाद फसह को छुटकारे का पर्व भी यहूदी लोग मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि उनका मानना है कि मसीह जब आएगा, वो तो अभी तक इंतजार ही कर रहे हैं बेचारे, मसीह तो आके चला भी गया और मसीह छुटकारा दे भी गया, तो मसीह जब आएगा तो वो हर प्रकार की गुलामी से छुटकारा प्रदान कर देगा और इसीलिए इस पर्व को छुटकारे का पर्व भी कहा जाता है। अब यहूदी ज्ञानी पुरुष जो हैं सारे, कोई एक दो नहीं, लेकिन सारे ज्यूइश सेजेस जो हैं वो इस बात को कहते हैं कि फसह के पर्व के अंदर सब कुछ कंसील हो रखा है। पेसा में सब कुछ कंसील हो रखा है। क्या कंसील हो रखा है? इसमें जगत की सृष्टि यानी क्रिएशन कंसील हो रखा है, इसमें एक्सोडस कंसील हो रखा है, इसमें यहूदियों की सारी गुलामी जितने भी एग्जाइल में वो गए वो भी कंसील हो रखा है, और इसमें मसीह का आगमन भी कंसील हो रखा है। तो पूरी दुनिया का सारा इतिहास जो है वो इसी के अंदर कंसील हो रखा है। ये बात जो है वो सारे ज्यूइश सेजेस मानते हैं। अब, अब सृष्टि कैसे फसह के पर्व के अंदर कंसील हो रखी है और आ, कैसे यहूदियों की गुलामी, यहूदी जितनी बार गुलामी में जाएं वहां से छुटकारा लेकर के आए, कैसे मसीह का आगमन इसमें कंसील हो रखा है, वो सब, सब आगे हम अभी देखने और समझने जा रहे हैं। अब जैसे मैंने आपको कहा कि यहूदियों की एक लिटर्जी होती है जिसको हगादा कहा जाता है, और हगादा जो होती है उसके अंदर एक बात, एक महत्वपूर्ण बात बताई हुई है। हगादा में लिखा हुआ है कि फसह का पर्व जो है, ये अनुभूति जो है कि इजरायली गुलामी में से छूटे, वो वहां पर रो रहे थे, आंसू बहा रहे थे, नमक नमकीन आंसू जो थे वो उनके बह रहे थे, वो अत्याचार को सह रहे थे। ये कहानी जो है वो सिर्फ एक ऐतिहासिक कहानी नहीं है, लेकिन हर पीढ़ी में हर व्यक्ति जो है वो मिस्र की गुलामी का अनुभव करता है। जब एक व्यक्ति पर्सनली पापों की गुलामी के अंदर होता है, वो पापों के अंदर रो रहा होता है, उन दुखों में जकड़ा हुआ होता है, और हर एक व्यक्ति को हर पीढ़ी में जब वो परमेश्वर को पुकारता है तो परमेश्वर कैसे उसको उस गुलामी में से निकाल करके बाहर लाता है, उन कड़वे अनुभवों में से निकाल करके बाहर लाता है। और इस प्रकार से फसह का पर्व जो है वो सिर्फ एक ऐतिहासिक घटना नहीं है, हर पीढ़ी में हर व्यक्ति के जीवन के अंदर फसह का पर्व जो है वो आता है। इसलिए हर व्यक्ति को फसह का पर्व मनाना चाहिए।
और इसीलिए तो पौलुस ने कहा कि मसीह हमारा फसह है, यीशु मसीह हमारा फसह है, इसीलिए पौलुस ने इस बात को कहा था। आगे जब हम बढ़ते हैं तो आप इस बात को आ, समझ सकते हैं कि जब फसह का पर्व मनाया जाता था तो वो दो जगहों के ऊपर मनाया जाता था। कहां मनाया जाता था? सबसे पहले वो टेम्पल में यानी मंदिर के अंदर सेलिब्रेट किया जाता था, जहां पर मेमनों को काटा जाता था। मेमनों को काटा जाता था टेम्पल के अंदर, लेकिन मेमनों का मीट खाया जाता था घरों के अंदर उसको रोस्ट करने के बाद। तो दो जगहों पर सेलिब्रेट किया जाता था, टेम्पल के अंदर और उसके बाद वो घरों के अंदर खाया जाता था। हमको नए नियम में क्या देखने को मिलता है कि यीशु मसीह का बलिदान जो था वो मोरिया पर्वत के ऊपर हुआ था, जहां पर परमेश्वर का मंदिर बना हुआ था। अब आप टाइमिंग देखिए, टाइमिंग देखिए, यीशु मसीह जिस समय क्रूस के ऊपर चढ़ा हुआ था उस समय मंदिर के अंदर भजन गाए जा रहे थे मेमने के बलिदान के लिए, क्योंकि महायाजक मेमने का बलिदान चढ़ाने वाला था। तो लाखों लाख यहूदी मंदिर के अंदर भजन गा रहे थे और इधर परमेश्वर का मेमना भी मोरिया पर्वत के ऊपर लटका हुआ था। साथ ही साथ जिस समय एग्जैक्ट तीन बजे के करीब जब फसह का मेमना महायाजक के द्वारा चढ़ाया जाता था, काटा जाता था, एग्जैक्ट तीन बजे परमेश्वर का मेमना जो था उसने जोर से चिल्ला करके अपने प्राणों को त्याग दिया था। तो आप देखिए, जिस समय जो काम मंदिर में हो रहा था उसी समय वो काम यीशु मसीह के साथ हो रहा था, इसीलिए यीशु मसीह हमारा मेमना बन जाता है। तो मंदिर के अंदर मेमने का बलिदान हो गया, यीशु मसीह मोरिया पर्वत के ऊपर चढ़ा हुआ था। और उसके बाद प्रेरितों के काम में लिखा हुआ है कि कलीसिया जो थी वो घर घर रोटी तोड़ती थी, यीशु मसीह के उस शरीर को खाती थी, फसह को सेलिब्रेट करती थी। प्रतिदिन घर घर वो लोग रोटी तोड़ा करते थे। जिस प्रकार से फसह का पर्व मंदिर में मनाया जाता था और उसके बाद घरों में सेलिब्रेट किया जाता था, वही का वही बात जो है वो नए नियम के अंदर हमको पढ़ने को, देखने को, समझने को मिल जाती है। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो आ, मंदिर के जमाने में, यानी कि जिस समय परमेश्वर का टेम्पल खड़ा हुआ था, यानी फर्स्ट टेम्पल की मैं बात कर रहा हूं, फर्स्ट टेम्पल, सेकंड टेम्पल की आ, समय की मैं बात कर रहा हूं, यरूशलेम की नॉर्मल जनसंख्या जो हुआ करती थी सुलेमान के समय, वो एक लाख हुआ करती थी, लेकिन फसह के पर्व के समय यरूशलेम की जनसंख्या दो लाख हो जाया करती थी। सेकंड टेंपल एरा में, यानी जिस समय यीशु मसीह इस पृथ्वी पर था, उस समय यरूशलेम की जनसंख्या फसह के पर्व के समय दस लाख हो जाया करती थी। लेकिन ये एक मिरेकल माना जाता था, फसह के पर्व का मिरेकल माना जाता था कि चाहे कितने भी लोग यरूशलेम के अंदर आ जाएं फसह का पर्व मनाने के लिए, और चाहे जो सराय होते थे, होटल होते थे, चाहे उनमें जगह भी ना हो, लेकिन तो भी सारे के सारे श्रद्धालु जो हुआ करते थे उन सबको रहने की जगह मिल जाया करती थी, अपने आप मिल जाया करती थी। तो ये फसह के पर्व का एक, एक मिरेकल माना जाता था जो परमेश्वर के अनुग्रह के रूप में यरूशलेम के अंदर प्रकट हुआ करता था। देखिए, यरूशलेम के अंदर कुछ भी हो सकता है क्योंकि परमेश्वर की डिवाइन प्रेजेंस जो है वो यरूशलेम के अंदर रहती है। तो ये एक मिरेकल जो था वो माना जाता था। अब फसह के पर्व से पहले, फसह का पर्व आने से पहले जो, जो सबद आत, आता था, फसह के पर्व से पहले जो सबद आता था, वो सबद जो है वो चाहे एक दिन पहले आए, चाहे वो दो दिन पहले आए, चाहे वो एक हफ्ता पहले आए, लेकिन फसह के पर्व से पहले जो सबद आता था उसको सबद हा गादोल कहा जाता था। सबद हा गादोल का मतलब होता है the great सबद, यानी कि बड़ा सबद, यानी कि बड़ा दिन उसको कहा जाता था। अब उसके बाद आगे, आगे अगर हम बढ़ते हैं तो इस बात को देखते हैं कि सबत का दिन, यहू, सॉरी, फसह का पर्व यहूदी लोग जब मनाया करते थे तो उससे पहले कई सारी प्रिपरेशंस किया करते थे। और प्रिपरेशंस क्या किया करते थे, वो फसह का पर्व आने से पहले अपने घरों की सफाई किया करते थे। पौलुस ने इस बात को कहा कुरिन्थ की कलीसिया को कि जो प्रभु की देह को खाते पीते समय नहीं पहचाने, वो इस खाने और पीने से अपने ऊपर दंड लाता है। यानी कि कुछ, कुछ करना है हमको ताकि हम उस प्रभु की देह को खा सकें, उसके लहू को पी सकें। अब क्या करना है हमको, वो फसह के पर्व के अंदर ही छिपा हुआ है।
कैसे छिपा हुआ है? फसह का पर्व आने से पहले यहूदी लोग अपने घरों की सफाई करते थे, व्हाइट वॉश किया करते थे और पूरे घर की सफाई किया करते थे। कैंडल जला करके अपने घर के एक एक कोने को वो जांचा करते थे। किस बात के लिए? कि उनके घर के अंदर एक दाना, एक कण भी खमीर का नहीं पाया जाना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर ने कहा था कि तुम इन सात दिनों तक खमीर मत खाना, वरना तुम्हारे घ-, वरन तुम्हारे घरों में खमीर दिखना तक नहीं चाहिए, परमेश्वर ने कहा था। पौलुस कहता है थोड़ा सा खमीर सारे गुंदे हुए आटे को खमीर कर डालता है, थोड़ा सा पाप पूरे जीवन को पापी बना देता है, थोड़ा सा गलत काम हमारे आत्मिक जीवन को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है। तो खाते पीते समय प्रभु की देह को पहचानना है, उन बुरे कामों को जैसे यहूदी लोग झाड़ू मारा करते थे, ऐसे झाड़ू लेकर के अपने जीवन से उन बुरे कामों को निकालना है। और यहूदी लोग एक विशेष तरीका इस्तेमाल किया करते थे, वो एक पक्षी का पंख लिया करते थे और ढूंढा करते थे कहां पर खमीर है, और उस पक्षी के पंख को लेते थे, एक हाथ में लकड़ी का चम्मच लेते थे और जहां-जहां कोनों में, घर के कोनों में खमीर होता था, वो उस पंख से उस स्पू-, लकड़ी के स्पून में उसको डाल लिया करते थे और उसके बाद उस खमीर को एक जगह पर इकट्ठा कर लिया करते थे। और इकट्ठा करने के बाद, अ, एक सार्वजनिक जगह होती थी, एक पब्लिक प्लेस होती थी, जहां पे सारे यहूदी आकर के अपने घर में उन्होंने जो खमीर जमा किया होता था उसको ला करके वहां पर वो जलाया करते थे। अब ये काम आत्मिक तौर से हम कैसे कर सकते हैं? पौलुस रोमियो के पत्री बारह अध्याय के पहले वचन के अंदर कहता है कि तुम अपने आत्मिक बलिदान परमेश्वर को चढ़ाओ। तो अब हमको खमीर ढूंढने की घर में जरूरत नहीं है, हमको इस घर के अंदर खमीर ढूंढने की जरूरत है। वो पंख जो पक्षी का पंख है वो प्रतीकात्मक रूप से पवित्र आत्मा को दर्शाता है, क्योंकि पवित्र आत्मा एक पक्षी के रूप में उतरा था। वो लकड़ी का स्पून जो है वो यीशु मसीह के क्रूस को दर्शाता है, क्योंकि यीशु मसीह लकड़ी के क्रूस के ऊपर क्रूस पर चढ़ा था। और पवित्र आत्मा के द्वारा वो खमीर जो है वो हमारे पापों को दिखाता है। पवित्र आत्मा के द्वारा हमारे पापों को कैसे लकड़ी के क्रूस के ऊपर डाला गया और उसके बाद कैसे वो सारे पाप यीशु मसीह के साथ कंज्यूम हो गए, जल गए उस क्रूस के ऊपर, ये सब इन बातों को दर्शाता है।
तो हमको पवित्र आत्मा के द्वारा खुद को जांचना है। खुद को जांचने के बाद हमारे खमीर को, हमारे पापों को उस क्रूस के ऊपर वापस से डाल देना है ताकि हम साफ और शुद्ध हो जाएं, हमारे घर जो है वो जगमगा जाएं और हम प्रभु की देह को लेने से पहले जांच लें और परख लें और उसके बाद ही उसको हम खाने पाएं। तो यहां पर यही बात जो है वो हमको समझ में आती है। आगे जब हम बढ़ते हैं तो घरों की सफाई के बाद बर्तन भी साफ किए जाते थे लेडीज के द्वारा। एक एक बर्तन बिल्कुल ऐसा चमचमाता हुआ साफ किया जाता था कि कहीं पर कोई खमीर का कण ना रहने पाए, क्योंकि परमेश्वर ने कहा है कि तुम्हारे घरों के अंदर खमीर दिखना भी नहीं चाहिए, और अगर दिख गया तो ये ही, यही सेलिब्रेशन का समय जो है वो मातम का समय भी बन सकता है। इसलिए पौलुस कहता है कि यही यीशु की देह और लहू जो तुमको अनंत जीवन देता है, इसको गलत तरीके से खाने के कारण तुम में से कई एक रोगी हैं, बीमार हैं, कई एक निपट भी चुके हैं, कब्रों में चले गए। पौलुस इस बात को कहता है। साथ ही आ, मैंने आपको बताया खमीर जो है वो जलाया जाता था और फसह का पर्व जिस दिन सेलिब्रेट यहूदी लोग करते थे, पहले महीने के चौदहवें दिन, उस दिन सारे यहूदी, सारे यहूदी सुबह जल्दी उठ जाया करते थे। क्यों? क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण डे वो सेलिब्रेट करने जा रहे होते थे और सब सुबह जल्दी उठ जाया करते थे। और जो पहलोटे हुआ करते थे घर के अंदर परिवारों में, वो सारे पहलोटे, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, सारे पहलोटे जो हुआ करते थे वो फसह के पर्व के दिन फास्टिंग किया करते थे जब तक कि वो फसह का भोज खाने बैठ नहीं जाते थे। सारे फास्टिंग किया करते थे कि परमेश्वर का कितना महान अनुग्रह हुआ कि हमको मिस्र की गुलामी से छुड़ा करके ले आया। इसलिए वो पहलोटे, परमेश्वर ने मिस्र के पहलोटों को मारा लेकिन इज़राइल के पहलोटों को बचाया। इसलिए सारे पहलोटे इज़राइल के फसह के पर्व के दिन वो, अ, फास्टिंग किया करते थे। अब जब फसह के पर्व के दिन मिड डे आ जाया करता था तो दोपहर के समय क्या होता था, अ, सारे के सारे मेमने परिवार के जो मुखिया होते थे, यानी कि बेंजामिन हो गया, जूडा हो गया, अप्रेम हो गया और दानिएल हो गया, उधर से इसहाक हो गया, उधर से इब्राहिम हो गया, सारे के सारे घर के मुखिया जो होते थे वो अपने अपने मेमनों को लेकर के मंदिर के अंदर याजकों के पास आया करते थे, बड़ी मुख्य वेदी पर आया करते थे। देखिए, परमेश्वर के मंदिर के अंदर जो वेदी हुआ करती थी, चाहे वो, अ, वो सेकंड टेम्पल एरा में नहीं, फर्स्ट टेम्पल एरा में, यानी सुलेमान ने जब मंदिर बनाया था तो उसमें वेदी पर भी एक आश्चर्यकर्म हुआ करता था। क्या आश्चर्यकर्म हुआ करता था कि वेदी के ऊपर डिवाइन फायर जलती थी। डिवाइन फायर कैसे? दैवीय अग्नि कैसे?
वेदी के ऊपर एक ऐसी आग जलती रहती थी कि चाहे यरूशलेम में बर्फ गिर जाए, चाहे यरूशलेम में मूसलाधार बारिश हो जाए, लेकिन वेदी की आग जो होती थी वो कभी बुझती ही नहीं थी। तो ये डिवाइन फायर थी जो वेदी के ऊपर रहती थी। तो वेदी पर बलिदान चढ़ाना भी एक बहुत बड़ा काम माना जाता था उस जमाने में। और जब आ, सारे घर के मुखिया अपने अपने मेमनों को लेकर के आते थे तो वो अपने अपने मेमने के गले के अंदर एक मेडल लटका दिया करते थे, जिस मेडल पर उस परिवार के मुखिया का नाम लिखा रहता था। एक मेडल बाँध दिया करते थे, क्योंकि सारे मेमने जो हैं वो एक से ही दिखते थे, छोटे छोटे मेमने सारे ऐसे लग, जैसे सारे चाइनीज हमको एक ही लगते हैं, उसी प्रकार से सारे मेमने एक से लगा करते थे। तो मेरा मेमना उसके मेमने के साथ मिल ना जाए, या उसका मेमना मैं चढ़ा दूँ, मेरा मेमना वो चढ़ा दे, इसकी इसी वजह से गले के अंदर मेडल लटकाया जाता था जिस पर उस मुखिया का नाम लिखा रहता था। और जैसे ही वो मेमना लेकर के आता था तो याजक जो होता था वो उस व्यक्ति का नाम पूछता था और उसके बाद उसके मेमने के गले में लटका हुआ मेडल के ऊपर उस नाम को वो पढ़ा करता था कि सही मेमना चढ़ाया जा रहा है या नहीं। अब यीशु मसीह जब क्रूस के ऊपर लटका हुआ था, चढ़ाया गया था, तो यीशु मसीह जो परमेश्वर का मेमना था, देखिए घर के मुखिया का नाम मेमने के ऊपर लिखा जाता था। यीशु मसीह जब क्रूस के ऊपर चढ़ाया गया तो उसके सिर के ऊपर एक तख्ती लगा दी गई थी, जिसको हमने शॉर्ट फॉर्म करके I N R I कर दिया, लेकिन यूहन्ना रचित सुसमाचार में लिखा है कि तीन भाषाओं के अंदर वो तख्ती लगाई गई थी, इब्रानी में यानी हिब्रू में, लैटिन के अंदर और ग्रीक के अंदर, यूनानी के अंदर। और जब उस तख्ती के ऊपर लिखा गया यीशु नासरी यहूदियों का राजा, तो यहूदी लोगों के अंदर एक रीति प्रचलित हुआ करती थी कि वो हर वर्ड का जो इनिशियल होता है उस इनिशियल को जोड़ करके उस अपराधी की उपाधि बना दिया करते थे। मैं वापस बोल रहा हूं क्योंकि मुझको लगता है कि आपको मेरी बात इतनी आसानी से समझ में नहीं आएगी, इसलिए मैं वापस बोल रहा हूं। यहूदी लोगों लोगों की ये रीति हुआ करती थी कि जब अपराधी को क्रूस पे टांगा जाता था तो उसके ऊपर जो दोष पत्र लिखा रहता था हिब्रू भाषा में, वो उसके इनिशियल्स, हर वर्ड का इनिशियल ले लिया करते थे। हर वर्ड का इनिशियल का मतलब होता है हर वर्ड का पहला अक्षर वो ले लिया करते थे, और उसके बाद उन सारे अक्षरों को जोड़ करके उस व्यक्ति की उपाधि बना दिया करते थे। तो जब उन्होंने यीशु के दोष पत्र को पढ़ा हिब्रू भाषा में, यीशु नासरी यहूदियों का राजा, और उसके इनिशियल्स को जब उन्होंने निकाला, एक एक वर्ड के पहले अक्षर को जब उन्होंने निकाला और जब उसको जोड़ा, तो यहूदी जो थे वो बड़े परेशान हो गए। क्यों परेशान हो गए? वो तुरंत पिलातुस के पास भागे भागे गए और जा करके पिलातुस के कहा कि इसका दोष पत्र चेंज कर, ये मत लिख यीशु नासरी यहूदियों का राजा, बल्कि ये लिख इसने कहा कि मैं यहूदियों का राजा हूँ। पिलातुस ने उनको भगा दिया, चल दो यहाँ से। तो वो क्यों परेशान हो गए? इसलिए परेशान हो गए क्योंकि जब उन्होंने यीशु के दोष पत्र के इनिशियल्स को हिब्रू भाषा में निकाला तो इनिशियल्स से चार हिब्रू अल्फाबेट बने जो थे यूद हे वाव हे, जिसका मतलब होता है याहवे। यहोवा का नाम उसके सिर के ऊपर आ गया। जैसे हर मेमने के गले के अंदर घर के मुखिया का मेडल पर नाम लिखा रहता था, परमेश्वर के मेमने के सर के ऊपर जो तख्ती लगी हुई थी उसके ऊपर परमेश्वर का नाम लिखा हुआ था कि ये परमेश्वर का घराने का मेमना है, वो परमेश्वर के घराने का मेमना है। तो तीन बजे के करीब सारे मेमने आ जाया करते थे। याजक लोग हजारों की संख्या में लाइन लगा करके रोज बाय रोज रो जो रो होती हैं रो में खड़े रहते थे। और उसके बाद याजक, महायाजक तो एक इज़राइल की तरफ से एक मेमना बलिदान चढ़ाता था, वो एक अलग बात है, लेकिन इतने लाखों मेमने जो होते थे वो याजक लोग बलिदान नहीं चढ़ाते थे। याजक लोग बस सुपरवाइज करने के लिए खड़े रहते थे, लेकिन बलिदान कौन चढ़ा चढ़ाता था मेमने को? मेमने को बलिदान चढ़ाते थे घर के सारे मुखिया। हर घर का मुखिया अपने मेमने को वेदी के ऊपर काटा करता था, और वेदी को इतनी सी वेदी नहीं हुआ करती थी। सेकंड टेंपल एरा में इतनी विशालकाय वेदी बनाई गई थी जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो कई सौ जानवर जो हैं उस वेदी के ऊपर एक साथ काटे जा सकते थे, इतनी बड़ी वेदी थी। और याजक जो है वो खड़े होकर सुपरवाइज करते थे और घर के मुखिया काटा करते थे उस मेमने को। और इसीलिए इब्रानियों की पत्री में लिखा है कि यीशु ने अपने आप को सनातन आत्मा के द्वारा परमेश्वर के सामने चढ़ाया था। घर का मुखिया खुद अपने मेमने को चढ़ा रहा था। उसके बाद याजक खड़े रहते थे, मेमने काटे जाते थे, और जब ये सब काम हो रहा होता था तो मंदिर के अंदर भजन गाए जा रहे होते। परमेश्वर की महिमा में परमेश्वर को इज़राइल के स्तुति के सिंहासन पर विराजमान कराया जा रहा होता था। और दो घंटे के अंदर यह सारा कार्यक्रम पूरा हो जाया करता था। तीन बजे लास्ट मेमना जो है वो काट दिया जाता था। सारा कार्यक्रम पूरा हो जाता था दो घंटों के अंदर। अब ये दो घंटे जो हैं आपको सिंबॉलिकली यहाँ पर ये दो घंटे दिखेंगे दो पहर के रूप में। यीशु मसीह दो पहरों तक, दो पहर तक नहीं, दो पहरों तक यीशु मसीह जो था वो क्रूस के ऊपर लटका हुआ था। यानी कि यीशु मसीह नौ से लेकर बारह और बारह से लेकर तीन बजे तक जो दो पहर थे उनमें छह घंटों तक यीशु मसीह जो था वो क्रूस के ऊपर लटका हुआ था। और यहाँ पर हमको दिख रहा है कि दो घंटों के अंदर सारा कार्यक्रम पूरा हो जाता था, दो पहरों में सारा कार्यक्रम उद्धार का जो था वो पूरा हो गया था। और जब सारा कामकाज हो जाया करता था तो उसके बाद याजक लोग जो हैं वो मंदिर के आँगन की सफाई किया करते थे, क्योंकि लाखों गैलन खून जो है वो मंदिर के आँगन के अंदर आ जाया करता था और खून जो है वो जम ना जाए फर्श के ऊपर, तो याजक लोग, लेवी लोग, नतीन लोग जो हैं वो मिल करके आँगन को, वेदी को पानी से धोया करते थे और पानी को नालियों के माध-, पानी और खून को नाली के माध्यम से मोरिया पर्वत से नीचे की ओर बहाया करते थे। और मोरिया पर्वत से फसह के पर्व में, फसह के पर्व के दिन तीन बजे के बाद लहू और पानी की धाराएँ जो है मोरिया पर्वत से मंदिर से नीचे बहती हुई दिखाई दिया करती थी। और जिस समय याजक लोग ये सब धो रहे थे, मोरिया पर्वत से लहू और पानी की धाराएँ बह रही थी, उसी समय एक सिपाही आता है और यीशु मसीह की पसली में भाले को मार देता है और यीशु मसीह के शरीर से लहू और पानी की धाराएँ जो हैं वो बहनी शुरू हो जाती। यानी जिस तरह से मंदिर में से लहू और पानी की धाराएँ तीन बजे बह रही थी, तीन बजे यीशु, तीन बजे के बाद यीशु मसीह के शरीर से भी लहू और पानी की धाराएँ बह रही थी। यीशु मसीह हमारा फसह है, ये बात पौलुस ने बताई। फसह के पर्व में और कुछ भी नहीं है, फसह के पर्व में सिर्फ यीशु मसीह है। और मैं अक्सर इस बात को कहता हूँ कि अगर फसह के पर्व को बाइबल में से निकाल दिया जाए तो हम कभी भी न्यू टेस्टामेंट को समझ नहीं सकते, कभी भी नहीं समझ सकते हैं अगर फसह के पर्व को आ, आ, पुराने नियम में से बाहर निकाल दिया जाए। उसके बाद याजक लोग जब सफाई किया करते थे और जो पिक्चराइजेशन होता था वो मैंने आपको बताया। उसके बाद फसह का मेमना काट दिया गया मंदिर में। अब इस मेमने को घर ले जाकर के इसको रोस्ट किया जाता था। रोस्ट कैसे किया जाता था? अनार जो होता है, अनार का पेड़ जो होता है, अनार के पेड़ की लकड़ी का एक डंडा लेकर के क्या होता था, उसको सीख बना करके मेमने में डाल के आग में रोस्ट करते थे। ऐसा नहीं, लेकिन फसह के मेमने के आगे के पैरों को इस प्रकार से बांधा जाता था, पीछे के पैरों को इस प्रकार से बांधा जाता था और फिर उसमें वो अनार की लकड़ी का डंडा डाला जाता था।
और उसके बाद उस डंडे को इस प्रकार से आग में खड़ा नहीं किया जाता था, लेकिन आग में जिसको पास ओवर ओवन्स कहा जाता था, यानी कि भट्टे होते थे वो फसह के पर्व के मेमने को रोस्ट करने वाले, उनके अंदर इस प्रकार से नहीं रखा जाता था मेमने को रोस्ट करने के लिए, लेकिन उस डंडे को आग में इस प्रकार से खड़ा कर दिया जाता था और फसह का मेमने के आगे के पैर और नीचे के पैर इस प्रकार से बंधे रहते थे और वो सीधा आग के अंदर खड़ा होकर के रोस्ट होया करता था लकड़ी के डंडे के ऊपर। जिस प्रकार से यीशु मसीह को क्रूस के ऊपर ठोका गया और उसके बाद उसके क्रूस को उठा करके सीधा खड़ा कर दिया गया, यीशु मसीह फसह के मेमने के तौर पर क्रूस पर बलिदान हो रहा था, रोस्ट हो रहा था। इसीलिए तो उसने कहा मेरा शरीर खाना, खाना क्यों? क्योंकि रोस्ट करने के बाद ही तो मीट खाया जाता है। हम, हम नरभक्षी थोड़ी ना है कि ऐसे ही किसी का मीट खा जाएंगे कच्चा, रोस्ट होने के बाद खाएंगे। इसलिए यीशु मसीह ने कहा था मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करना। उसके जी उठने के बाद जब वो पूरा रोस्ट हो गया हमारे लिए, हम उसको आज खाते हैं। उसके बाद फसह के पर्व में एक तरफ तो घर का मुखिया मेमने को रोस्ट होने के लिए रख दिया करता था, मेमना पास ओवर ओवन्स के अंदर रोस्ट होते रहते थे और घर के लोग जो होते थे वो इस प्रकार के व्हाइट कपड़े पहन लिया करते थे फसह की इवनिंग में, क्योंकि अब तो फसह सेलिब्रेट करने का टाइम आ गया है। घर का मुखिया एग्जैक्टली इसी तरह के कपड़े पहना करता था जो आप यहां पर इस समय देख रहे हैं। वो प्रेयर शॉल से अपने सिर को भी ढक लिया करता था क्योंकि घर का मुखिया वो होता था, और नए कपड़े पहना करते थे। और महिलाएं जो होती थी वो ज्वेलरी पहना करती थी। ज्वेलरी क्यों पहना करती थी? इसलिए पहना करती थी तैयार होकर के, क्योंकि वो फसह के पर्व का ये ओकेजन जो होता था, इस ओकेजन को ऑनर देने के लिए ज्वेलरी को पहना करती थी कि हम इतने खुश हैं, इतने खुश हैं इस दिन, उस खुशी को जाहिर करने के लिए वो ये सब ज्वेलरी जो है वो पहना करती थी। तो यहां पर आपको फसह के पर्व के कस्टम समझ में आ रहे होंगे कि बाइबल के जमाने में फसह कैसे सेलिब्रेट किया जाता था और वो फसह कैसे हमको यीशु मसीह के अंदर पूरा होता हुआ दिखाई दे जाता है। और अभी तो मैं सिर्फ आधी बातें ही आपको बता रहा हूं। जो सरमन मैंने पहले से ही यूट्यूब के ऊपर डाला हुआ है परमेश्वर के पर्वों पर, उसको यदि आप सुनेंगे, देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वास्तव में यीशु मसीह ने किया क्या था। यीशु मसीह का जन्म एग्जैक्टली उस जगह पर हुआ था जहां पर फसह के मेमने पैदा हुआ करते थे। वो सारी बातें आपको उसके अंदर समझ में आएंगी। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो जब सबत की शाम, सॉरी, जब फसह की शाम आ जाया करती थी तो फसह की शाम को घर में अंधेरा होने से पहले फसह की कैंडल जलाई जाती थी, जिसको सबत कैंडल्स भी कहा जाता है। जो सबत कैंडल होती थी वही फसह के दिन भी जलाई जाती थी। और वो फसह की कैंडल जो होती थी, घर में उजियाला करने के लिए फसह की कैंडल जो जलाई जाती थी वो घर के मुखिया के द्वारा नहीं जलाई जाती थी, नहीं जलाई जाती थी। लेकिन फसह के पर्व की शाम को जो कैंडल जलाई जाती थी वो घर की जो महिला होती थी, मम्मी जो होती थी या दादी माँ जो होती थी, नानी माँ जो होती थी, घर की सबसे बड़ी लेडी जो होती थी, उसके द्वारा वो कैंडल जलाई जाती थी। फसह की ज्योति लाने का काम परमेश्वर ने एक महिला को सौंपा था, ठीक है। उसी प्रकार से यीशु मसीह जो हमारा फसह है, फसह की जो ज्योति है उसको लाने का काम भी एक महिला को सौंपा गया था। मां मरियम जो थी उस फसह की ज्योति को इस संसार में लेकर के आई थी। उसके बाद फसह के पर्व में तीन रोटियां बनाई जाती थी, बेक की जाती थी, तीन रोटियां। और ये तीन रोटियां जो होती थी ये घर की तीन लेडीज के द्वारा ही बनाई जा बनाई जाती थी। समझे मेरी बात, मैं वापस बोल रहा हूं। फसह के पर्व पर ये तीन रोटियां बनाई जाती थी। इन तीन रोटियों का मतलब होता था, कई इसके कई सारे मतलब हैं, कोई भी रब्बी नहीं बोल सकता है कि एग्जैक्टली इसका मतलब यही है, लेकिन अलग-अलग विचार यहूदियों में चलते हैं। तीन रोटियों का मतलब होता था इब्राहिम, इसहाक और याकूब। तीन रोटियों का मतलब होता था याजक लोग, लेवीय लोग और यहूदी लोग, साधारण यहूदी लोग, ठीक है। लेकिन हम अगर मसीही दृष्टिकोण से बात करें तो इन तीन रोटियों का मतलब हो जाता है पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। तो अलग-अलग कंसेप्ट है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये तीन रोटियां जो बेक की जाती थी फसह के पर्व के भोज के लिए, चाहे कितना ही बड़ा परिवार हो, मैं वापस बोल रहा हूं, चाहे कितना ही बड़ा परिवार हो, फसह के पर्व के भोज के लिए सिर्फ तीन रोटियां ही बेक की जाती थी, क्योंकि ये भुक्कड़ों का त्यौहार तो था नहीं, ये तो सिर्फ एक यादगारी के अंदर फॉलो करने वाला त्यौहार था। तो ये तीन रोटियां जो होती थी वो घर की तीन लेडीज के द्वारा ही बनाई जाती थी और उसके बाद लेडीज जो होती थी उसको कपड़े में लपेट करके रख दिया करती थी ताकि ये गर्म रहे। अब आपको जान करके हैरानी होगी कि मत्ती रचित सुसमाचार, मरकुस रचित सुसमाचार में एक ऐसी बात पवित्र आत्मा ने मेंशन कराई है जो सीधा यहां पर हमको फसह के पर्व से मेल खाती हुई दिखाई दे जाती है। मत्ती रचित सुसमाचार के 27 अध्याय के 56वें वचन में, यानी मैथ्यू 27:56 को पढ़ें तो वहां पर कुछ बहुत महत्वपूर्ण बात बताई हुई। वहां पर भी तीन लेडीज का ही जिक्र आया है, नाम बोला गया है, बहुत सारी लेडीज थी, नाम तीन के ही बताए गए हैं। हम उस वचन को पढ़ लेते हैं। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 27 अध्याय उसके 56वें वचन को आपके सामने पढ़ रहा हूं, जहां पर एक अद्भुत बात पवित्र आत्मा के द्वारा मेंशन कराई गई है। आपको बहुत आश्चर्य उस बात को जान करके होगा। यहां पर देखिए 55वें वचन से आपके सामने पढ़ रहा हूं। जब यीशु के शव को कब्र के अंदर रख दिया और उसके बाद यहां पे लिखा है वहां बहुत सी स्त्रियां थीं जो गलील से यीशु की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से यह देख रही थी। बहुत सारी स्त्रियां देख रही थी, नाम तीन के ही मेंशन किए गए। यहां पे लिखा है 56वें वचन में, उनमें मरियम मगदलीनी और याकूब और योसेस की माता मरियम यानी दूसरी स्त्री और जब्दी के पुत्रों की माता थी। तो जब यीशु मसीह को अखमीरी रोटी के तौर पर उतारा जा रहा था और वो बेक हो चुका था, उसको रखा जा रहा था अंदर कब्र में, तो उस समय तीन लेडीज खड़ी होकर के उस अखमीरी रोटी को देख रही थी। अब यीशु मसीह अखमीरी रोटी कैसे है? यीशु मसीह ने फसह के भोज के समय उस अखमीरी रोटी को उठाया और अपने चेलों से कहा कि ये अखमीरी रोटी जो है वो मेरी देह है, मेरा शरीर है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है। तो यीशु मसीह ने अखमीरी रोटी से खुद की तुलना कर ली थी। तो ये अखमीरी रोटी जो तीन लेडीज के द्वारा बनाई जाती थी, यहां पर तीन लेडीज के नाम दिए गए। अब मैंने आपको कहा किसी भी बात को साबित करने के लिए हमारे पास कम से कम दो रेफरेंस होने चाहिए, वरना हमारी बात हम प्रूव नहीं कर सकते हैं। तो दूसरा रेफरेंस भी देख लेते हैं, मरकुस रचित सुसमाचार में। मरकुस रचित सुसमाचार 15 अध्याय उसके 40वें वचन में, यानी मार्क 15:40 के अंदर भी तीन लेडीज के नाम ही बताए गए हैं। यहां पर क्या लिखा है? कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थीं, कई स्त्रियाँ देख रही थी, लेकिन नाम तीन के बताए। उनमें मरियम मगदलीनी, छोटे याकूब और योसेस की माता मरियम और सलोमी थी। तीन लेडीज के नाम ही बताए गए। तो पवित्र आत्मा ने जानबूझ करके सारी लेडीज के नाम मेंशन नहीं करे, क्योंकि अखमीरी रोटी बनाने का काम सिर्फ तीन लेडीज का ही हुआ करता था, इसलिए तीन लेडीज ने ही देखा कि यीशु मसीह अखमीरी रोटी के तौर पर कैसे उसको कब्र के अंदर रखा जा रहा है। अब उसके बाद आ, क्या हुआ करता था कि यहूदी लोग, अभी मैं सीडर प्लेट भी आपको डिस्क्राइब करूँगा, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि यहूदी रब्बी कहते हैं, सारे ज्यूइश सेज कहते हैं कि फसह के पर्व के अंदर क्रिएशन कंसील है, फसह के पर्व के अंदर एक्सोडस कंसील है, फसह के पर्व के अंदर सारे एग्जाइल कंसील हैं और फसह के पर्व के अंदर मसीह भी कंसील है। तो वो फसह की प्लेट के अंदर हम देखेंगे। यहाँ पर जब यहूदी लोग खाना खाने फसह का भोज करने बैठते थे तो परिवार का मुखिया जो होता था, जो पापा जी हुआ करते थे, वो अखमीरी रोटी को उठाया करते थे। और अखमीरी रोटी को कैसे उठाया करते थे? तीनों अखमीरी रोटियाँ जो होती थी उनमें से बीच वाली को वो बाहर निकाला करते थे। ये भी एक, एक कस्टम था। ऊपर वाली नीचे वाली को नहीं निकाला करते थे, लेकिन बीच वाली को निकाला करते थे और उस बीच वाली रोटी को लेकर के इस प्रकार से दो टुकड़े कर दिया करते थे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा में से बीच वाली रोटी जो है, जो कि यीशु मसीह है, उसको लिया गया मुखिया के द्वारा और मुखिया ने उसके जिस्म को तोड़ करके रख दिया क्रूस के ऊपर। और उसके बाद उसको तोड़ करके एक टुकड़ा जो होता था, आधा टुकड़ा जो होता था, वो परिवार के सदस्यों को मुखिया दे दिया करता था। लेकिन आधा टुकड़ा जो होता था उसको एक बैग में या सन के व्हाइट कपड़े में लपेट करके उसको कहीं छुपा दिया करता था। और ये आधा टुकड़ा जो छुपाया जाता था सन के कपड़े में लपेट करके, उस आधे टुकड़े को कहा जाता था एफिकोमैन। एफिकोमैन। और एफिकोमैन का मतलब होता है वो जो कि वापस आएगा, वो जो कि वापस आएगा। यानी कि ये एक भविष्यवाणी थी कि आधे टुकड़े को तो खा लिया जाएगा, आधे टुकड़े को कब्र के अंदर छुपा दिया जाएगा, यानी यीशु के शरीर को कब्र में छुपा दिया जाएगा, लेकिन भविष्यवाणी थी कि वो टुकड़ा जो है वो वापस आएगा, यानी यीशु मसीह वापस जीवित होकर के आएगा। ये बात जो है वो वहीं पर ही बताई हुई।
और बच्चों को जब वो उस कपड़े में लपेट करके घर का मुखिया छिपा दिया करता था उस टुकड़े को, अखमीरी रोटी के टुकड़े को, तो बच्चों को, घर के बच्चों को बोला जाता था कि उस टुकड़े को खोजो और जब उस टुकड़े को खोज लोगे तो उसके बाद तुमको गिफ्ट मिलेंगे। तो बच्चे जो हैं वो जी जान एक करके उस टुकड़े की खोज में लग जाया करते थे। और एट लास्ट, क्योंकि घर का मुखिया जो होता था, पिता जो होता था, वो चाहता था कि बच्चे इसको ढूंढें, इसलिए वो ऐसी जगह पे छिपाया करता था जहां से बच्चे उसको ढूंढ ले। तो बच्चे उसको ढूंढ लिया करते थे और जब बच्चे ढूंढ लिया करते थे उस एफिकोमैन को, तो घर का मुखिया पिताजी जो हुआ करता था वो अपने बच्चों को गिफ्ट दिया करता था, बेशकीमती गिफ्ट दिया करता था। यीशु मसीह को कब्र के अंदर रख दिया गया और यीशु मसीह जो है वो वापस से जी उठा और उसके बाद उसके चेलों ने ढूंढ ढूंढ करके उसको पा ही लिया। और जैसे ही शिष्यों ने अपने गुरु को देख लिया जीवित अवस्था में, वो एफिकोमैन वापस आ गया। उसके बाद यीशु जो था उसने आकर के अपने शिष्यों के ऊपर फूका, जैसे पिता गिफ्ट देता था बच्चों को एफिकोमैन टुकड़ा ढूंढने के बाद, यीशु ने अपने शिष्यों के ऊपर फूका और यीशु मसीह ने कहा कि लो गिफ्ट लो, पवित्र आत्मा लो। यीशु मसीह ने उनको गिफ्ट दे दिया था। तो ये सारे ट्रेडिशंस पूरे हो रहे थे। उसके बाद पूरा परिवार जो होता था वो फसे खाने बैठा करता था और फसे की प्लेट जो हुआ करती थी, फसे की प्लेट को सामने रखा जाता था। वो फसे की प्लेट मैं आपको दिखा देता हूं। परिवार के सामने फसे की प्लेट को रखा जाता था। यहां पर आप इस फसे की प्लेट को देख सकते हैं जिसमें सारी चीजें रखी हुई आपको दिखाई देंगी। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि इस फसे की प्लेट में बहुत सारे आइटम्स रखे हुए हैं और यहां पर एक गिलास के अंदर नमकीन पानी भी रखा हुआ है। ये नमकीन पानी इसलिए रखा जाता था क्योंकि मिस्र की गुलामी के अंदर यहूदी लोग जो इतने आंसू उन्होंने बहाए थे, उन आंसुओं की यादगारी में ये नमकीन पानी जो है वो रखा जाता था। साथ ही यहां पर आपको मेमने की हड्डी भी दिखाई दे रही होगी जिसको शैंक बोन कहा जाता है। एक रोस्टेड एग दिखाई दे रहा होगा आपको, यहाँ पे ये साग पात दिखाई दे रहा है जिसको कड़वा साग पात बाइबल में कहा गया है। और यहाँ पे आपको ये मीठा यानी खारोस इसको कहा जाता है, ये दिखाई दे रहा होगा। अब इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ जो यहूदी लोग कहते हैं वो ये है कि मिस्र की गुलामी में यहूदी लोग आंसू बहा रहे थे, इसलिए नमकीन पानी को वो लोग पीते हैं याद करने के लिए। ये कड़वा साग पात जो है, जो तीन डिशेस में आपको दिखाई दे रहा है, ये कड़वा साग पात उनको गुलामी की कड़वाहट को याद दिलाता है।
और यहाँ पर ये मेमने की हड्डी जो है किस प्रकार से मेमने के बलिदान के द्वारा उनको छुटकारा मिला था वो दिखाता है। और जब वो मेमने के बलिदान के द्वारा छुटकारा पा गए तो यहाँ पे डिजर्ट है, मीठा है, और कैसे परमेश्वर ने उनको मिस्र की गुलामी से छुड़ा लिया और कैसे उनके जीवन में कड़वाहट नहीं लेकिन मिठास आ गई, इसलिए मीठा रखा जाता है। अब ये एग जो है ये क्यों रखा जाता है रोस्टेड एग, ये आज तक किसी को भी नहीं पता है कि ये रोस्टेड एग प्लेट के अंदर क्यों रखा जाता है। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा सब कुछ जो है वो फसह के पर्व के अंदर कंसील हो रखा है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हर इंसान जो है <clears throat> वो अपने जीवन के अंदर पाप की कड़वाहट के अंदर फंसा हुआ होता है। वो अपने अपने दुखों के अंदर आंसू बहा रहा होता है नमकीन पानी के रूप में। हर इंसान फसह को एक्सपीरियंस करता है अपने अपने जीवन में, और जब वो इन सब कड़वाहट के अंदर, आंसुओं के अंदर होता है, तो अचानक से ही उसकी मुलाकात मेमने के साथ हो जाती है। फसह के मेमने यीशु मसीह के साथ उसकी मुलाकात हो जाती है। और जब फसह का मेमना उसके जीवन में आ जाता है तो ये सारी कड़वाहट और ये नमकीन पानी जो है वो जीवन से दूर हो जाता है और जीवन के अंदर मिठास आ जाती है। और यदि क्रिश्चियन व्यू से हम देखें, यहूदी दृष्टिकोण से ना देखें, तो अंडा जो है वो परमेश्वर की त्रिएकता को दिखाता है। जैसे अंडे के तीन भाग होते हैं, बाहर का खोल होता है, उसके बाद उसका पीला हिस्सा होता है और एक लिक्विड हिस्सा होता है। उसी प्रकार से परमेश्वर की त्रिएकता जो है, पवित्र आत्मा जो है वो उस व्यक्ति के जीवन के अंदर आ जाता है। लेकिन उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण बात मैं आपको एक और बताऊं कि ये शैंक बोन जो आप यहां पर देख रहे हैं, मेमने की हड्डी जो आप यहां पर देख रहे हैं, क्यों फसह के पर्व के लिए माना जाता है कि ये, ये मसीह को प्रकट करता है? क्योंकि ये शैंक बोन जो है इसको हिब्रू भाषा में जरोआ कहा जाता है, जरोआ। और जरोआ का मतलब क्या होता है? जरोआ शब्द जो है वो बाइबल में यशायाह उसका तिरपन अध्याय उसके पहले पद के अंदर इस्तेमाल किया गया है। यशायाह उसका तिरपन अध्याय उसके पहले वचन में लिखा है कि यहोवा का भुजबल किस पर प्रकट हुआ है। तो ये शब्द जो है भुजबल, ये हिब्रू भाषा में भुजबल का, भुजबल को जरोआ कहते हैं, जरोआ। तो यहूदी रब्बी जो हैं, ज्यूइश सेजेस जो हैं, वो इस बात को कहते हैं कि परमेश्वर ने सारी सृष्टि की रचना इसी जरोआ से की है। ठीक है, ज्यूइश सेजेस कहते हैं कि परमेश्वर इजरायलियों को मिस्र की गुलामी से छुड़ा ले आया इसी जरोआ के द्वारा।
और उसके बाद ज्यूइश सेजेस कहते हैं कि परमेश्वर जाति जाति का उद्धार करेगा अपने इसी जरोआ के द्वारा। और साथ ही ज्यूइश सेजेस कहते हैं कि ये जरोआ जो है वो और कोई भी नहीं है, लेकिन फसह की प्लेट की ये शैंक बोन, फसह के प्लेट का ये जरोआ जो है वो परमेश्वर का मसीह ही है, जिसको प्लेट के अंदर शैंक बोन के तौर पर दिखाया जाता है। तो इसी वजह से, इसी वजह से फसह के पर्व के अंदर सब कुछ कंसील हो रखा है। मसीह भी कंसील है, फसह के पर्व में एक्सोडस भी कंसील है, क्रिएशन भी कंसील है, सब कुछ कंसील हो रखा है। और यहूदी लोग जो बार-बार गुलामी में चले जाते हैं, परमेश्वर उनको गुलामी से जो बार-बार लेकर के आता है, जो इस सेजेस कहते हैं कि वो भी इसी जरोआ के द्वारा परमेश्वर यहूदियों को गुलामी में से छुड़ा करके ले आता है। तो ये फसह की प्लेट है जो भोज यहूदी लोग किया करते थे। और ह-, हर यहूदी बच्चा जो होता था वो प्लेट के अंदर जब वो गलत आइटम को सजा दिया करता था तो पिता उसको डांटा करता था कि नहीं, ये आइटम यहां पर आएगा, ये आइटम यहां पर रखा जाएगा। तो बच्चे जो हुआ करते थे वो पूछा करते थे ऐसा क्यों? और यहूदियों के अंदर एक परंपरा है कि हर यहूदी बच्चे को एक क्वेश्चन तो अपने पापा से पूछना ही पड़ता है फसह के पर्व की शाम को कि ये रात दूसरी रातों से अलग क्यों है, ये रात दूसरी रातों से अलग क्यों है। तब पापा जो हैं वो पूरी निर्गमन की कहानी अपने बच्चों को उस भोज के समय पर सुनाते हैं, हर साल सुनाते हैं। तो इस प्रकार से ये लोग खाया करते थे। और, अ, फसह का भोज खा लेने के बाद एंटरटेनमेंट अलाउ नहीं था कि भाई नेटफ्लिक्स के ऊपर आज की पिक्चर देख लेते हैं, आज का, आज का एपिसोड देख लेते हैं, या नेटफ्लिक्स या प्राइम के ऊपर अमेजॉन प्राइम पे अभी नया एपिसोड आया है वो देख लेते हैं, या फिर कहीं पार्टी वार्टी हो रही है, डीजे बज रहा है, वहां चले जाते हैं। ऐसा नहीं था। लिखा हुआ है सुसमाचारों में भी कि यीशु और उसके चेले फसह खाने के बाद भजन गाकर गतसमनी के बाग में गए थे। भजन गाए जाते थे, एंटरटेनमेंट नहीं। एक दूसरे से मिलते थे, विश करते थे, बधाई देते थे फसह के पर्व की, भजन गाते थे। और या तो टेम्पल में जाया करते थे, टेम्पल में जाकर के प्रार्थना किया करते थे या भजन गाया करते थे, लेकिन एंटरटेनमेंट जो था वो अलाउ नहीं था।
मंदिर के अंदर भी प्रार्थनाएं हो रही होती थी, उसमें पार्टिसिपेट कर लिया करते थे, गाने गाए जाते थे, उसमें पार्टिसिपेट कर लिया करते थे। अब फसह का पर्व जो है वो सेलिब्रेट हो गया। फसह के पर्व के अगले दिन अखमीरी रोटी का पर्व जो है वो शुरू हो जाया करता था। और परमेश्वर ने कहा था, फसह के पर्व को भी नए नियम में अखमीरी रोटी का पर्व ही कहा गया है। आप लूका रचित सुसमाचार 22 अध्याय उसका पहला वचन पढ़ेंगे तो वहां पे फसह के पर्व को अखमीरी रोटी का पर्व कहा गया है, क्योंकि दोनों बिल्कुल आपस में जुड़े हुए हैं। फसह के पर्व पर अखमीरी रोटी खाई जाती है और फसह के पर्व के जस्ट बाद में अगले दिन ही अखमीरी रोटी का पर्व शुरू हो जाया करता था। तो ये फसह का पर्व जो हुआ करता था, ये सात दिनों तक मनाए जाने वाला पर्व था। यीशु मसीह ने फसह के पर्व के दिन अपना बलिदान दे दिया। अब सात दिनों तक यह पर्व मनाया जाएगा। इसीलिए प्रकाशित वाक्य में सात कलीसियाओं का वर्णन किया गया है। कलीसिया के सात अलग-अलग युगों का वर्णन किया गया है। सात दिनों तक यह फसह का पर्व मनाया जाता था। इसको पोस्ट, पोस्ट पेसाख कहा जाता था। पेसा के आगे के दिनों के को कहा जाता था। अब दूसरे दिन से लेकर छठे दिन तक आ, लोग जो है, ऐसा नहीं है कि छुट्टी मनाने के लिए पड़े हुए हैं, नहीं, लोग जो है अपना कामकाज कर सकते थे। बस उनके माइंड के अंदर ये रहना चाहिए था कि हम फसह के पर्व में चल रहे हैं, हम अनुग्रह के समय में चल रहे हैं। समझ रहे बात को? कलीसिया के जो सात युग प्रकाशित वाक्य के पहले, दूसरे और तीसरे अध्याय में बताए गए हैं, अलग-अलग कलीसियाएं बताई गई हैं, उनमें यही बात हमको देखने को मिलती है कि अनुग्रह के युग में कलीसिया चल रही है। काम काज कर सकते थे, अपना जरूरी काम निपटा सकते थे। अब हम अनुग्रह के समय में चल रहे हैं तो क्या सफेद कपड़े पहन करके घर में बैठ जाएं? नहीं, लेकिन हमको वो खुशखबरी जो है वो दूसरों तक पहुंचानी है। जैसे वो लोग सातों दिन का उनका पर्व होता था, लेकिन उसमें वो अपना जरूरी काम निपटाते थे, हमको भी अपना जरूरी काम निपटाना है जो पुत्र हमको आज्ञा दे करके गया है कि हमको सुसमाचार सुनाना है, तो हमको निपटाना है। अब सातवां दिन जो होता था इस पर्व का, वो फुल डे फेस्टिवल होता था, पूरे दिन पर्व मनाया जाता था सातवें दिन। यानी फसह के पर्व से जो सातवां दिन होता था उसमें ये पर्व कंप्लीट होता था। हम उस समय इसको फुल डे फेस्टिवल के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता था। और ये सातवां दिन जो होता था, इस सातवें दिन ये माना जाता था कि मिस्र की गुलामी से निकलने के सातवें दिन परमेश्वर ने इजरायलियों को लाल समुद्र पार कराया था। और इसीलिए कई सारे इजरायली जो हुआ करते थे वो अपने हाथ में कटोरों के अंदर पानी लिया करते थे और कटोरों में पानी लेकर के उसको सातवें दिन उंडेला करते थे कि परमेश्वर ने जैसे लाल समुद्र से हमको पार करा दिया, उसी प्रकार से वो कटोरों से पानी उंडेला करते थे। ये कस्टम, एक ट्रेडिशन फसह के पर्व का ही हुआ करता था। अब दूसरी ओर हम देखते हैं कि प्रकाशित वाक्य के अंदर हमको सात कटोरे उंडेले जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये कटोरों के उंडेलने का कंसेप्ट यूहन्ना को कहां से मिला? वो कटोरों को उंडेलने का कंसेप्ट हमको यहां से मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके बाद ये सातवां दिन जो होता था फसह के पर्व का, ये सातवें दिन मरे हुओं को भी यहूदी लोग याद किया करते थे, मरे हुओं के मेमोरियल प्रेयर किया करते थे, जिसको यिज़कोर, यिज Y I Z K O R, यिज़कोर कहा जाता था। और ये यिज़कोर के अंदर वो मरे हुओं के लिए एक मेमोरियल प्रेयर किया करते थे कि हम फसह के दिन आपको याद कर रहे हैं। कब? फसह के पर्व के अंतिम दिन। और सबसे बड़ी बात, इस अंतिम दिन यहूदी लोग, लाखों की संख्या में यहूदी लोग जो हुआ करते थे, वो मूसा का गीत गाया करते थे। अंतिम दिन, फसह के अंतिम दिन <clears throat> मूसा का गीत जो निर्गमन पंद्रह अध्याय के अंदर बताया गया है, मूसा का गीत गाया करते थे। प्रकाशित वाक्य उसका पंद्रह अध्याय उसके दूसरे वचन को पढ़ेंगे तो स्वर्ग में मूसा का गीत गाया जा रहा है। वहां पे लिखा हुआ है कि वो मूसा का गीत और मेमने का गीत गाने लगे। समझ रहे बात? सब कुछ आपको पैरेलल चलता हुआ दिखाई देगा। यानी प्रकाशित वाक्य में फसह के पर्व के बारे में ही बताया हो जा रहा है। जैसे सातवें दिन <clears throat> सातवें दिन यहूदी लोग मरे हुओं को याद करते थे, जब ये सातों युग कलीसिया के पूरे हो जाएंगे फसह के पर्व से, तो उसके बाद मरे हुओं का पुनरुत्थान हो जाएगा, मेमोरियल डे हो जाएगा, परमेश्वर मरे हुओं को याद करेगा और मरे हुओं का रिजरेक्शन हो जाएगा। और उसके बाद जिस तरह से मेमने मूसा का गीत यहूदी लोग गाया करते थे, प्रकाशित वाक्य में बताया हुआ है कि मूसा का गीत जो है वो स्वर्ग में गाया जाना शुरू हो जाएगा। तो फसह का पर्व जो है वो सिर्फ यहूदियों का पर्व नहीं है, लेकिन हमारा फसह यीशु मसीह है। इस वजह से ये पर्व जो है वो हमारा भी पर्व है और हम इस पर्व को दूसरे तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। अब कई सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि जब यहूदी लोग फसह का पर्व मनाते हैं तो क्या हम मसीही लोग भी फसह का पर्व मना सकते हैं? बिल्कुल मना सकते हैं, लेकिन उस तरह से नहीं जैसे यहूदी लोग मनाते हैं, लेकिन मसीही दृष्टिकोण से, मसीही परसेप्टिव से आप फसह का पर्व मना सकते हैं, क्योंकि यीशु ने कहा था मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करना। तो जब यहूदी लोग फसह का पर्व सेलिब्रेट करते हैं उस दिन हम अपनी कलीसियाओं के अंदर होली कम्युनियन सर्विस रख के यीशु मसीह जो हमारा फसह है उसको हम याद कर सकते हैं। तो ये फसह के पर्व के ट्रेडिशंस थे जिनको बहुत ही छोटा करके मैंने आपके सामने रखा है। और अगर इसके बारे में और विस्तार से आपको जानना है तो मैंने बार-बार बोला, यूट्यूब पे मेरा एक पूरा संदेश है जो परमेश्वर के पर्वों पर है। आप उसको जब सुनेंगे तो और भी बचे कुचे जो आपके कंसेप्ट हैं वो भी पूरे क्लियर हो जाएंगे।